उत्राखंड एल्टी से जग भरती का रिजल्ट 15 नोवंबर तक जारी किरने की मांग देेरोजगारों ने दी आन्दोलन की चतावनी उत्राखंड के युवाहों को एल्टी से जग भरती में लंबे समय के बाथ बैठने का मोगा मिला 2017 के बाद उत्राखंड में 2020 में LT की भरती निकली अब UK SSS परिच्छा का प्रेडाम जारी करने में लंबा समय लगा रहा है वहीं UP, TGT, PGT की परिच्छाएं भी उत्राखंड LT के समय पे आयुद की गई थी जिनका प्रेडाम एक मा के भीताद जारी कर दिया गया जबकि UP में परिच्छा में बैठने वाले भीतियों की संक्या उत्राखंड LT के भीतियों से 19 गुना थी युवा लगातार 3-4 साल से बाहर रहे कर कमरों से लेकर कोचिंग तक किराया भरते रहे और हाल यू है कि 5 साल में एक भरती भी पूरी हो पाना मुस्किल लग रहा है सायद यदि आयोग परड़डाम जल से जल जारी कर दे तो कुछ अभिरतियों के सिचक बनने के सपने साकार होने के साथ ही आगे नई भरती के लिए रास्ते खुल जाएं जिससे पुराने लोगों के साथ नई लोगों को भी सिचक भरती में आविदन करने का मौका जल से जल और कम समय के अंतराल में मिल जाए अभिरति लगातार नियमित रूप से ल्टी परड़डाम की आस में आयोग का रुक कर रहे हैं रायोग द्वारा हमें हमेशा ही अभिरतियों को रिजल्ट को लेकर कुछ भी बहाने बनाकर टाल दे जाता है जिससे अभिरती काफी निरास वहतास हैं दिसंबर से राज में चुनावी आचार सहिता भी प्रस्तावित है अगर परड़ाम नवंबर पंदरा ताई तक नहीं जारी हुए तो अभिरतियों को एक लंबा इंतिजार करना पड़ सकता है जिससे अभिरती काफी आकुरुसित हैं और उनका कहना है कि अगर सची संतोस बड़ोनी ने पंदरा नवंबर तक रिजल्ट गोसित नहीं करते हैं तो वे वहाँ दोनों मंडलों में अंदोलन सुरू कर देंगे जिसकी जिम्मेदारी आयोग की रहेगी और वे आयोग वा सची वाले के बाहर करमिक धरना वा भूग घरताल करेंगे जिसकी जिम्मेदारी आयोग और राज सरकार की होगी एक तरफ तो सरकार को रोजगार के सपने दिखा रही है वहीं दूसरी तरफ रिजल्ट के इंतिजार में युवा धक्ये खाने को मजबूर है पूर विधायक एवं परदेश कॉंग्रेस जिजपाल सजवान ने कहा कि यहां सरकार परिछा के नाम पर छात्रों को बरगलाने में लगी है जिसका जवाब देही हुआ आने वाले विधान सवाद चुनाव में देंगे